नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको ये तीन कलर का खुबशूरत सा डोर्मेट 32 फंदे का बनाना बताऊंगी और इसको मैंने तीन कलर में बनाए ये बहुत सुन्दर डोर्मेट बन के तयार होता है और इसमें बरावर फंदे डाले हैं यहां से लेके हैं यहां तक मैंने 16 कर दिलिया और दस फंदे का हम ने यह बनाया है तो इसीतरह से का तो यह व defines आता है यह बन के है ने हिए पूर पूरा कम्प्लीट की आई होता है यह रेड है यह रेड यलो और ग्रीन यह नहांते तीन कलर लिया है और इसमें डीलिए 16 फंदे अ दालिये हैं यह देखें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा और यह दो फंदे और तो यह हमारे हो जाएंगे सबस्क्राइब तो यह विविवारी में 55 दाली। अब हम ये 16 फंदे 32 का बता रहे हैं डोर में, तो 16 फंदे हम आओ डालेंगे, तो 16 फंदे हम इस तरह से डालेंगे, ये देखिए, मैं दो फंदे रेट से डालूँगे, एक, दो, दो फंदे हम ने रेट से लिए, अब दो फंदे हम येलो के बनाएंगे, तीन, ये दो फंदे हम इसी तरह से ये देखिए, रेट के बाद में, दो फंदे येलो के बनाएंगे, तो ये तीन, चार, ये चार फंदे हो गए, अब दो फंदे हम फिर रेट से बनाएंग तो ये खぇ 906 mm भूब डूब हैं ऐसम यहाँ view आप लिए हैं ईभल ब्रूब तो अब में दस पंदें ग्रीन से दालूगी फार सुन लेकेस दो तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, दस, ये दस फंदे हमने ग्रीन से डाली है, तो अब हमारे ये टोटल बतिस फंदे हो गए, दोटल बतिस फंदे इसमें पाड़ चुके है, अब हम इसी डोर में डोर देखें, इस तरह की किनारी बनाने के लिए, डोर में इस तरह की किनारी आजाए, इसलिए मैंने इस छे फंदे का बनाए, तो यह देखिए, अब हम डिजाइन पहली सलाई से स्टार्ट करेंगे, तो यह डिजाइन किस तरह से स्टार्ट करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा आगे, और यह देखिए, यह दस फंदे हैं, तो एक फंदा हमने उतार लिया, एक बिन लिया, तो दो, तीन, चार पांच छै साथ आठ नौ नौ फंदे हमने ये ग्रीन के बिले एक फंदा बचा तो इस धागे को हम ऐसे करेंगे और ये दो फंदे अब हम ये दिखें एक फंदा हमने ये ग्रीन वाले को रेट कर दिया और एक फंदा हम यहां से बिल लेंगे अभी हम्ने 2 फंदे जो रट कहीं तो 0 हो गए हमारे अब हमारा एक बच्छा अब लॉससे बिने गे तो यह फंदे हम यह बनाएंगे तो एक हमने रड का बिनिया एक और यह दो दो फंदे 했던 यह लो के बिनिया तो अब हावります यहएलो को बच गया तो इसमें भी हम एक दो तो यह हमारे यह च्छा फंद आपयोको आप हम इस तरह से घर ने और इसीतर से घ्रिन से ऊलटा यह पूरी सलाइकों इसी तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे यह देखें अब यह पूरी लाइन ऐसे इस तरह से यह बिल लिए घ्रीन से अफ दो फंदें हम यहां पर छोड़ देंगे और यहीं से धागा घूमाके पलसलाइ पलत लेंगे अब इसके वाद हम सीधी साइड में आगए यह देखें यह हमारी फिर साइड और यह उल्टी अब तो अब हम सीधी साइड में आने पर ये ग्रीन वाले सारे फंदे ये हम उल्टा उल्टा यहां तक बिन लेंगे तो ये देखिए इस तरह से हम सभी फंदे ग्रीन वाले उल्टा उल्टा ऐसे बिन लेंगे अब ये देखे हमने green वाले सारे पंदे ये green से बिल्लीं अब देखे हमने green वाले सारे फंदे बिल्लीं अब ऐससे धागे को पीछह करेंगे ऐसे ओर इस धागे को आικά से पकड़ ये दो फंदे हमने रेड़ वाले बिन लें फिर धागा पीछे करेंगे फिर इसको ऐसे पकड़ेंगे और इसको खीच के आंगे लाएंगे और ये दो फंदे अब हम येलो वाले येलो से बिन लेंगे येलो से बिन लेंगे अब धागा पीछे करेंगे और इस रेड़ वाले क को ढाइंगे दील लाइंगे तो यहाँ पे रेजाइन हमारी झिञ धिञ तो इसको अब हम फंदे डे वाले रेड रेड से बिल लेंगे अब धागा पीछे अब हमया keen यह यहां पे यह green बनाना है इस धागे को ऐससे लाएंगे लूज तक बिल लेंगे अब यह देखें हमने सीधी लाइन पूरी कंप्लीट कर ली अब हम फिर सलाई पलटके फिर उल्टी साइड आजेंगे तो उल्टी साइड आने पे यह देखें पहला पंद हम उतार लेंगे धागा आंगे और यह उस बार हमने नौ फंदे भी ने थे तो एक दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ इस बार हम आठ बिनेंगे एक फंद हमारा फिर बचेगा तो फिर इसको हम उसी तरह से करेंगे इस धागे को ऐसे और यह इसको अब हम एक ग्रीन वाले को रेड से कर देंगे तो एक रेड हो गया तो अब हमारी यहां पे तीन अब इस धागे इस रेड को हम यलो से बिनेंगे इस धागे को ऐसे रखेंगे और यह देखे एक दो यह दो फंद हमने यलो से बिनेंगे तो एक हमारा यलो का बच गया तिर इस धागे को ऐसे करेंगे और इसमें हम एक दो दो फंद हम रेड के बनाएंगे तो यह हमारी छै तरह से बनाएंगे उल्टी-उल्टी, सारे फंदें यहां तक बिनेंगेTON केक्षूट यहां तक यहां तक बिनेंगे, उसर्ष है जो दोधेंगे, दोधन जोड़ाते हाँ इस बार चूझे तो मैं लेक्षाने से यहां तक बिनahlenेंगे, पूरा उल्टा-उल्टा-गес अब यहीं से सलाई पलटके अब हम फिर से सीधी साइड में जैसे पिछली बार बता था से पिर से बनाना है ग्रीन वाले ग्रीन से और रेड वाले डे से यलो अले यलो से इसी तरह से पूरी लाइन यहां तक कंप्लीट करनी है अब यह देखे हैं मैं ग्रीन वाले फंदे बिले हैं मैं एक बार जोड और आपको बता रहे हूं किस तरह से करना अब यह मिलिया है इस धागे को पीछे ऐसे पकड़ना है और इसको खीच के आंगे लाना है क्योंकि यह हमारा यहां पे जोड है तो यह पहले जोड के विज़ करेंगे तो हमारा रेड थो इसोड को अब नहीं कीचेंगे इसको लूज रहाएं और दो फंदे अब हम उल्टा इपनदे में तो इस धागे को सारी फंदे यह हम अब नहीं तो यह टाइट हो जाएगी डिजाइन एकदम शिकूर जाएगी और यह सारे फंदे अब हम ग्रीन वाले उल्टा उल्टा यहां तक बिल लेंगे अब यह दिखे में सीधी सलाई पूरी कंप्लेट कर लिए अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे तो यह पहला फंदा उतालेंगे हागा आगे और अब यह देखे हैं एक फंदा मुना उता लिए लिये कृतीं जाएं यह सब नाष्दा से चोड़ दिया इस प्रम फिर ऑं यह कृते यह दो फंदे अब हम यहां लो से बिलनेंगे फिर तरहा एक यह यहां पर यह भचता है इस धागे को एसे खीचेंगे और यह एक दो दो फंदे रड़ के बिल लिए तो एक फंदे नहीं इस फन्दे को हम ग्रीन से बिंगे और सारे फन्द अफ अब ऐसे लिए उल्टा उल्टा लाश्व तक बिनेंगे इस तो अब हम आरे चार पंदे चूटे उया है तो दो फंदे फिर से छोड़ देंगे तो हमारे च्छट छोड़ जाएंगे हर सलाई में लोच चाहिए दो फंद चोड़ना ना आए अगर में सारे पंदे ने दो फंदे छोड़ देंगे तो मरे यहां पर छोड़िए नहीं से घुमा के अप सलाई पलटके हम सीधी शाइड के थे में और ये 2, 3, 4, 5, 6, ये हमने 6 फंदे बिने, उस बार हमने 7 बिने थे 6, हर सलाई में एक एक फंदा हम कम करते जा रहे हैं, और इस ग्रीन वाले को धागे से ऐसे करेंगे, और रेड से बिन देंगे, टाइट करके फंदा, एक, दो बिन लिया, फिर इस धागे को, दोनों को ऐसे कर देंगे, और इसको टाइट करके, अब हम एक, दो, दो फंदे येलो के बिन लिये, और फिर इस धागे को, अब हमारा एक फंदा येलो को बचता है, इसको हम एक, दो, दो फंदे हमने फिर रेड से बिन लिये, तो ये हमारे टोटल छे फंदे हो गए अब यह एक फंदा है रेड का इसको ग्रीन से बिनेंगे एक इसी तरह से हम अब बाकी फंदों को अब हम ऐसे पूरा उल्टा उल्टा बनाएंगे हर सलाई में हम यहां पर एक एक करके फंद डिजाइन को आंगे बढ़ाते हुए जाएंगे औ अब हमारे आठ फंदे छोड़ाएंगे यह देखे द्तला इसा रख तरह करके पूरे फंदे बचे है छोड़ने के लिए इंको भी हम छोडबेंगे तो किस तरह से छोड़ेंगे है डिखिए अब यह देखिए एक फंदा ये रेड से अब यहाँ पर हम एक फंदे रेड वाले को यलो से कर देंगे तो ये देखे दो यलो के हो गए और एक बच गया तो इसको हम दो को रेड से कर देंगे एक दो ये दो रेड से हो गए अब एक ये रेड का बचा तो इसको हम यलो से कर देंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच और यह दो फंदे हम छोड़ देंगे और यहीं से धागा घुमा के पलट लेंगे सीधी साइड, सीधी साइड पूरी बना के कम्प्लीट करेंगे अब यह हमने सीधी साइड कम्प्लीट कर ली, अब हम फिर से उल्टी साइड में आ गए, तो यह देखे पहला फंदा उतार के ऐसे करेंगे, अब हमें इस फंदे को यलो से बिलना है, यह रेड वाले को तो एक, दो, यह दो फंदे हमने यलो के बिलनी है, इस धागे को आइसे करेंगे, और यह एक फंदा आप हम यलो से, रेड वाले को ग्रीन से बिलनेंगे, तो एक, दो, तीन, चार, चार फंदे, और एक धागा यहां से घुमा लेंगे, तो अब हमारे यह चार ग्रीन के बचे हैं, यही से पलड़ के अब हम यह सीधी साइड में पूरा ऐस ही बनाएंगे, अब हमें सीधी सालाई फिर बनाएंगे, फिर उल्टी साइड में, अब हमारे चार फंदे बचे हैं, दो यलो और दो रेड, तो अब इस बार हम फिर एक यलो का, ऐसे, अब यह हमें एक फंदा यलो आले को रेड से बिन लेंगे, यह देखिए, इस तरह से एक, और यह दो, तो अब हमारे यह तीन फंदे बचे, इस धागे को ऐसे, अब यह हम रेड वाले को ग्रीन कर देंगे, अब इसको हम ग्रीन से बिल लेंगे, तो यह देखिए, एक, दो, तीन, तीन फंदे, दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे, धागा यहीं से गुमा के ले लेंगे अब यषि दिसलाई पूरी ऐसे भनाएंगे रेड वाले रेड से यहलो वाले यहलो वाले ग्रीन वाले ग्रीन अब हम फिर से उल्ट्साइड में आगए slim वना लीए अब ये तीन थागाएब पीछे अब यह हमारे लास्ट में यह दो फंदे रेट के बचेंगे तो इस धागे को ऐसे करेंगे खीचेंगे और इस फंदे को अब हम ग्रीन से बिल लेंगे और यहीं से धागा पलट लेंगे यह दिखेंगे और इस एक दो अब यह दोनों फंदों को हम यह ग्रीन से बिल लेंगे और यह देखें यहीं से पलट लेंगे तो अभी यह हमारी हाफ कली बन गई अब हम यहां से हाफ कली और स्टार्ट करेंगे तो यह देखें हमारी हाफ कली बनने के बाद है किस तरह से स्टार्ट करेंगे तो जैसे मैंने ये दो फंदे ग्रेन के बिने थे, तो पहला फंदा उतारेंगे, धागांगे, और ये दो फंदे बिन लिये, इस फंदे पे हम ऐसे लूप लगाएंगे, और यही से सलाई पललट के सीधी साइ़ेंगे, तो इससे साइडा बड़ा जाएंगे, यह किनाया पे तो अब डागे को ऐसे पैनेंगे इस थागे को ऐसा इसे की तरह जाएंगे तो यह दिखे हमें दो पन्दे और हमें लिए यह अँठी girip लगा एंगा जो आओने रहे जो यह देखें है यहां प्रेख लगा यह देखें हो इस तरह से इसको भीन देंगे तो इख diferentes अब इस चौते ओपन्य फंदे पर हम ऐसी लूप लगा देंगे और यहीं से सलाहि कल HEY यह देखें इसे सलोगत देखें फिर ये बाकी जो भीनेस थे फंदे वही फंदे बीनेंगे प्रोव यह देखे एक दो तिन फंदे बीनेंगे ऍधागा पीछे और यह रेड़ वाला ठूसे के लैने यह ओंगा यहीं से तो फिर फिर आगा अवा ए तो इसको इनप बेनेंगे तो अब हमारे ये दो रेड के हो गए, अब इस धागे को ऐसे करेंगे, और इसको अब हम एक, दो, तीन, चार, इस चार फंदे हमने बिलिए, अब इस फंदे पर हम फिर लूप लगाएंगे, इस तरह से, और यहीं से सलाई पलटेंगे, सीधी साइड में, इसको इसी में फिर देंगे, और बाकी जो उमने चार फंदे बिलिए थे, वही चार फंदे अब हम बिलिएंगे, यह दिखे, एक, दो, तीन, चार, यह दिखे, और इस धागे को पीछे करेंगे, ऐसे पकड़ेंगे, और इसको खीच के आंगे लाएंगे, और यह हमारे उस बार एक फंदा था अब दो फंदे हो गए, इन दो फंदों को हम रेड वाले को रेड से बिलिएंगे, यह दिखे, तो अब हमारी यह दो फंदे रेड के यह वाले आ गए, अब हमें यलो कलर लगाना है, यह दिखे, यह दो फंदे रेड वाले यह आ गए, अब हमारी इसके बाद में यलो कलर छोड़ेंगे अब हम इस फंदे को हम एक फंदे को येल्व से बिल लेंगे यह दीखे एक एक फंद हमने य Крас एलो को ऑखेँ और खi ग्रीन वाले ऐसे फंदójब बना लेंगे यह दिखें इस तरह से और यह दिखें हमने तीन फंदे और पar लोप लगा है तो दो फंदे अभी बिना बिने कै Yummy बिने लेंगे अब यहां ने सिधी बना ली तो अब यह हमारे यह तीन फंद होगा है पहला फंद फिर उतारेंगे असको धागा आंगे और यह दिछे एक फंद हम रेट वाले को यह यहलो से चार, पांच, छे, छे फंदे हमने यह ग्रीन के बिल लिए और एक फंदे यह देखें इस फंदे पर फिर लूप लगाएंगे और सीधी साइड में पुरा ऐसी फिर बना के कंप्लीट करेंगे जो जैसा कलर है अब यह देखें हमने सीधी सालाई कंप्लीट कर ली तो हमारे यहाँ पे हो गए हैं दो रेड और दो एलो एक रेड हो गया अब हमेरे एक रेड और हमें बढ़ाना है तो हमारी यह डिजाइन वाले पूरे फंदे कंप्लीट है एक रेड बिल लिया धागा आंगे किया इसको हम यह लो वाले को रेड से बिलनेंगे इस धागे को ऐसे करेंगे इसको खीच के लाएंगे और यह एक दो दो हमारे रेड के हो गए अब एक फंदा हमारा रेड का है एक यह ले लिया और यह एक फंदा हमने इधार से ले लिया तो हमारे यह च्छै हो गए फंदे जो हमने यहां पर 6 फंदे की डिजाइन बनाईते हैं, अब यह हमारे पूरे फंदे कंप्लीट हो गए 6 फंदे, और इस धागे को ऐसे खीचेंगे, और सारे फंदे अब हम ग्रीन वाले इसी तरह से बिनेंगे, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 2 फंदे और लेलेंगे, तो 7, 8, 8 फंदे हो गए ह हमारे ग्रीन के, अब यह देखे, हम लूप इसलिए लगाते हैं, यह हमारे बीच का इतना गैपिंग रहता है, तो लूप लगाने से यह गैपिंग खतम हो जाता है, और डिजाइन बहुत अच्छे से आती है, तो यह देखे, अब हम यहां पे ऐसे लूप लगा देंगे, फिर यही से सलाई पलट के सीधी साइड मेंगे, पहला इसको इस सिल्पी रो देंगे, और यह सब भी फंदों को अब हम एक, दो, पूरा लाइन हम उल्टा-उल्टा बनाके कम्प्लीट करेंगे, यह देखे, सीधी सलाई जो जैसा कलार है, अब यह देखे, हमने सीधी यह देखे किस तरह से करेंगे, यह पहला फंदा उतारेंगे, ठागा आँगे, अब इस रेड को हम ग्रीन से बिनेंगे, अभी अब हमने यह पूरे डिजाइन वाले कम्प्लीट हो गए, तो अब हमारी ग्रीन वाले जैसे हमने एक एक फंदा लेते हुए, इदर आके सब ख एक फंदा हम बिलनेंगे, तो यह हमारे दो, एक दो, यह दो रेड के हो गए, अब हमारा एक येलो बचा तो इस धागे को ऐसे करेंगे, और इसको येलो से एक दो, अब यह हमने दो फंदे येलो के बिलनी है, तो अब हमारा एक रेड बचा है, तो इसको अब हम क्या एक फंदा ये red का एक हम green वाले से ले लेंगे तो ये हमारे 6 फंदे अब ये 6 फंदे हमारे बराबर 6 रहेंगे और ये भी green वाले हमारे फंदे बढ़ेंगे तो अब इन फंदों को हम ऐसे लेते हुए एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नो, यह दिखे, हमने नौ फंदे बिन दिए, अब इस फंदे पे हम लूप लगा देंगे, और सीधी सलाई हम पूरी ऐसे ही कंप्रीट करेंगे, अब हम इसी तरह से, जैसे मैंने यह छै फंदे कंप्रीट करेंगे, अब हम ग् यह देखे, हमने यहां तक बना लिया है, यह देखे, ऐसे एक एक करते हुए, ग्रीन के, हमने अभी यहां पे आठ फंदे ले लिये हैं, और यह देखे, हमारी डिजाइन यह इस तरह को आ गई, तो अब यह देखे, इस तरह से करेंगे, पहला फंदा उतारेंगे, हर बार तो यह देखे, हमारी किनारी एकदम चैन जैसी आती है, और एकदम सही से डोरमेट में अच्छा भी लगता है, और यह देखे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ, और एक फंदा हम फिर इससे ले ले लेंगे, तो यह नौ, नौ फंदे हो गए, अज धागे को इसमें हम दो रेड के, एक, दो, यह हमने दो रेड के लिए, अब हमारा यह एक है, तो अब हम दो यलो के बिनेंगे, तो यह देखे, इस तरह से, एक, दो, यह हमने दो यलो के बिनेंगे, अब धागे को हम विकाएंगे, दो रेड के बनाने, तो हमारा यह एक है रेड का, एक इससे ले लेंगे, तो ये हमारे दो रेट के हो गए, तो ये हमारे छे फंदे हो गए, अब हम ये, सारे फंदे, अब हम ये, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, और ये दिखे हमारे यहां पे लेगे, तो ये सोला, सत्रा, ये हमने सत्रा फंदे बिन लिए, अब यहीं से सलाई पर रट लेंगे, और यहां पे हम ये पहला फंदा उतारेंगे, और इसको टाइट करके अगला फंदा बिन लेंगे, ऐसा बिनने से हमारे ये बीच का सरकल बह बहुत आसम रहता है और जोर्मेट जोंसे सरब बढ़ा में खिंड कर आजाता है। यह पूरी लाइन जो जैसा कशा हई वैसे बनाके कमप्लेट करें अब हमने सिधी सलाई बना के कंपलेट कर लिए अब हम देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नो, एक फंद हम फिर से लेंगे, तो यह हमारे हो गए टोटल दस फंदे, जो हमने शुरू में डाले थे, इस तागे को खीचेंगे, रेड वाले को, और यह दो फंदे रेड के बनाएंगे, तो एक, एक यलो का ले ल दो रेड के हो गए, अब हमारे पास एक यलो बचा है, तो इसको हम एक, दो, तो दो, एक रेड का बिन लिया, तो दो यलो हो गए, अब इस धागे को ऐसे करेंगे, अब दो रेड के, एक, दो, तो एक हमारा रेड का, एक ग्रीन से ले लिया, तो यह हमारे पूरे फंदे हो चार और यहीं से हम सलाई पलटके चार एक पांच पांच फंदे बिनेंगे यहीं से सलाई पलटके हम सीधी साइड में आ जाएंगे तो अभी हमारे यह सोला फंदे हो गएं यहां से लेके यहां तक पूरी सलाई पूरी आसे बना के कमप्लीट करेंगे तो यह हमारी एक कली बन के कमप्लीट होगी अब यह देखे हमने सीदी समय स्वार्व पुरी कंप्लीट कर ली अब हम यह कर से दीस कली पर फाइलर अलिए तो सेम जैसे हम नीचे फंद है डाले थे शोरा यह 6, 7, 8, 9, 9 फंदे अब हम यह ग्रीन के बिनेंगे और एक फंदा हमारा बच्चेगा तो अभी हमारी डिजाइन यह हम इस तरफ लाएं अब फिर इसी तरह से जैसे यहां से बिजाइन अब फिर इस तरफ हो जाएगी तो अभी हमाने एक फंदा यह ग्रीन का हो गया तो इसको अब हम रेड से बिल लेंगे एक और यह दो फंदे रेड के हो गए अब एक फंदा बचा इसको हम यलो से बनाएंगे तो एक दो दो फंदे यलो के अब एक फंदा यह बचा इसको हम रेड से एक दो दो फंदे फिर रेड के अब यह एक फंदा रेड का बचा इसको हम ग्री करेंगे तो यह इसी तरह से जो हम रिपीट करेंगे तो यह हमारा बना के तयार हो होगा मैं आपको फोड़ा सा बनाें कर सबन कर दिखाती हूं गा सब्सक्वीन अब यह दिखें मैंoff indict बना लिया 요 Greg जैसे मैंने बताया था, तो यह हमारे ऐसे डिजाइन का डॉरमेट बन के ताहर होगा, आप को अगर कोई प्राप्लम होती है, तो आप मुझे कमेंड करके पूस सकते हैं, आप कमेंड करके मुझे जरूर बताइए, कि आपको मेरा डॉरमेट कैसा लगा, नमस्कार